MumbaiPolice का जवान अपनी ड्यूटी को बखूबी अंजाम देता है और अपने कर्तव्य का पूरी निष्ठा से पालन करता है। शायद यही एकमात्र कारण है कि विश्व स्तर पर MumbaiPolice की तुलना स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस से की जाती है। वैसे तो MumbaiPolice सेवा में कार्यरत जवान अपने कर्तव्य को पूरी निष्ठा के साथ पूरा करने में जगविख्यात है, लेकिन MumbaiPolice में कई ऐसे भी हुनरमंद हैं जिन्होंने अपनी ड्यूटी के साथ-साथ अपने अंदर छिपी प्रतिभाओं को कभी दबने नहीं दिया, बल्कि अपने व्यस्ततम जीवन और ड्यूटी के बीच अपनी प्रतिभा को लोगों तक पहुंचाने का प्रयास निरंतर जारी रखा। कथित हुनरमंद पुलिसकर्मी का नाम है सर्जेराव आसाराम पुंगले। एक प्रतिभावान पुलिसकर्मी के साथ-साथ वो एक कवि भी हैं, जिन्होंने अपनी सोच, अपनी लेखनी को नया आयाम देते हुए एक के बाद एक कई पुस्तक लिख डाले। सर्जेराव आसाराम पुंगले वर्तमान में Mumbai के खेरवाड़ी पुलिस स्टेशन में कार्यरत हैं। सर्जेराव द्वारा लिखी गई छठी पुस्तक मला काय वाटते का विमोचन सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। सर्जेराव पुंगले द्वारा लिखित पुस्तक का विमोचन MumbaiPolice के एडिशनल कमिश्नर विनायक देशमुख और खेरवाड़ी डिवीजन के सहायक पुलिस आयुक्त KailashAhwad के हाथों किया गया। आपको बता दें कि सर्जेराव पुंगले ने अपनी पहली किताब साल 2014 में प्रकाशित की थी, जिसमें उनका नाम सुर्खियों में आया था। पुंगले ने अब तक कष्टाची भाकरी, स्वप्नपूर्ति, सापड़ा, वंदना और मला काय वाटते जैसी किताब को प्रकाशित किया है। सर्जेराव पुंगले के आर्थिक उत्पन्न का एकमात्र जरिया पुलिस ड्यूटी है, लेकिन प्रकाशक और डिस्ट्रीब्यूटर न मिलने की वजह से सर्जेराव हताश नहीं हुए। इसके बाद भी उन्होंने अपने हौसले को टूटने नहीं दिया और अपनी लेखनी को निरंतर जारी रखा, जिसका परिणाम आज सबके सामने है। और आज पुंगले की छठी किताब का विमोचन MumbaiPolice के शीर्ष अधिकारियों के हाथों किया गया। इस मौके पर उपस्थित सभी लोगों ने पुलिस कवि सर्जेराव आसाराम पुंगले को बधाई और भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी।
अब हमारे खेरवाड़ी पुलिस स्टेशन के पुलिस अमलदार श्री पुंगले, इन्होंने इससे पहले भी चार किताबें लिखी है और आज उनका एक कविता संग्रह प्रसिद्ध हुआ है। तो पुलिस में काम का प्रेशर और ड्यूटीज़ का सब टाइमिंग ये देखते हुए लिखना एक बहुत ही बड़ी बात है। ऐसे इसमें भी उन्होंने अपनी जो कला है वो कायम रखी है। बहुत खुशी हुई मुझे आज ये पुस्तक का विमोचन करते हुए। मैं उनको शुभेच्छा देता हूँ और आगे भी वो लिखते रहेंगे, अपने विचार समाज तक पहुँचाते रहेंगे। धन्यवाद।
बस सर्जेराव हमारा एक पुलिस वाला है। पुलिस वालों में कितनी प्रतिभा होती है ये खुशी की बात है। जनरली जो ऑथर ऑथर जो है, राइटर है, साहित्यिक है, ये भी अपन बाहर के नाम सुनते हैं, लेकिन हमारे पुलिस में भी ऐसे लोग हैं कि जो खुद की प्रतिभा से किताबें लिखते हैं। उसके चार किताबें इसके पहले भी हुई है। आज उसने काव्य संग्रह जो नया निकाला है, मला काय वाटते, तर अतिशय चांगला आहे तो, तुम्ही वाचावा तो. आणि आमचे सर्जेराव जे आहेत पोलीस कॉन्स्टेबल, त्यांनी असेच काहीतरी चांगलं लिखाण करावं, त्याचं प्रकाशन व्हावं आणि त्यांनी चांगलं काम करावं, त्यासाठी त्याला आम्ही शुभेच्छा दिलेल्या आजच्या कार्यक्रमात. बहुत ज़रूरी है, डिजिटल भी हो रहा है तो डिजिटल में भी किताबें हैं, वो डाउनलोड करके लोगों ने पढ़ना चाहिए, लेकिन पढ़ना ज़रूरी है. जो पढ़ेगा उसका फ़ायदा रहेगा और भविष्य में वो, वो अच्छा रहता है. जो जसं शिकेल तो टिकेल, तसं वाचेल तो टिकेल, हे आमचं म्हणणं आहे.
अभी ये मेरा छठा किताब है जो आज पब्लिश होने वाले है। मला काय वाटते यानी मुझे क्या लगता है, ये पोइट्री बुक है मेरा। इसमें जो ये कविता है, ये कविता इसके माध्यम से मैं समाज को ऐसे बोलना चाहता हूँ कि जो समाज है उसमें राजकारण है, समाजकारण है, निसर्ग है, इसके ऊपर ऐसी कविताएं लिखी है जिससे अच्छा संदेश लोगों तक जाएगा। MumbaiPolice में अभी देखना चाहे तो समय मिलता ही नहीं है, मगर जैसे छुट्टी का दिन एक रहता है, उसके बाद जब घर जाते हैं, खाना खाते हैं तो एक आध घंटा मिलता है, वो समय मैं अच्छे काम के लिए लगा लेता हूँ और ऐसे ही मेरी बुक छो-, छोटी मोटी हो जाती है। बुक ले लिखने में ऐसा समय जाता है, मगर ऐसा नहीं कह सकती कि कब सूझेगा। एक आध लाइन आज के दिन सूझती है तो छः महीने कुछ सूझता ही नहीं, ऐसा रहता है। वो, अ, बोले तो सरस्वती, माँ सरस्वती का आशीर्वाद होना चाहिए तो ही अपन ये कर सकते हैं। जिसको जिस विषय की चाहत है उसने वो समय निकालना चाहिए और अपनी जो लिखने की, गाने की जो कला है उसको आगे बढ़ाना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है।